इतनी सर्दी है कि कुछ सुनी सुनाई जाती नहीं सिरफ रजाई से ही ठंड भगाई जाती नहीं सिरफ रजाई से ही ठंड भगाई जाती नहीं अगला अगला एक अलग सा शेर है मतलए के आ रहा थ हे थोड़ थोड़ी सी हवा चल रही सी सर्द तो मैंने कहा कि ठोड़ एक शेर लिख देता हूँ सी पर मतले का शेर है बसके कि सासे ही खुद मेरी सासों का सौदा मांगें सासे ही खुद मेरी सासों का सौदा मांगें और हवा ऐसी है सासे ही खुद मेरी सासों का सौदा मांगें हवा ऐसी है हवा ऐसी है कि सरदियां भी तौबा मांगें हवा हैसी है कि सर्वियां भी तौबा मागे थोड़ा सा भोल लिया था ने इसलिए फ्लो थोड़ा सा खराब हो गया बीश में कोई नहीं अच्छा एक वो है अच्छा वो हमारा वो रिपब्लिक डे आ रहा है तो पता नहीं आगे मौके पर आ सकूँ ना तो सबको बहुत-बह बारक बात देता हूँ इस इसकी गरतंद्रिवस की और उस पर एक शायरी लिखता हूँ कि है बोलता हूँ कि मेरे सीने में जो कुछ था उसे इमान लिख डाला मेरे सीने में जो कुछ था उसे इमान लिख डाला वतन की पाक मिट्टी को मैं अपनी जान लिख डाला मेरे सीने में जो कुछ था उसे इमान लिख डाला वतन की पाक मिट्टी को मैं अपनी जान लिख डाला और मेरे एक दोस्त ने महबत की गवाही मुझसे मागी तो मैं अपने खून से माथे पर हिंदुस्तान लिख डाला मैं अपने खून से माथे पर हंदोस्तान लिख डाला